हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Prakash Kumar Tiwari and I welcome you all to this English vocabulary series. आज है day number three and I hope कि जो भी ये डे नंबर थ्री वीडियो देखना है वो पहले दो दिन का वीडियो देख चुका है और जो दो दिन का वीडियो देख चुका है वो नोट्स बना चुका है और आज सुबह में दस मिनट दे के उन नोट्स को रिवाइज भी कर चुका है। रिवीजन इज़ द की, जो रिवाइज नहीं कर रहा उनका ये वीडियो देखना बेकार है क्योंकि एट द एंड आपको भूल ही जाना है सब, ठीक है। तो दो डिस्क्लेमर जो मैंने पहले वीडियो में दिए थे वो डिस्क्लेमर हर वीडियो में रहेंगे, तो आप देख लीजिएगा। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का पहला वर्ड है कंसीट। इसका मतलब होता है excessive pride in one self, मतलब खुद पे बहुत ज़्यादा प्राउड फील करना, ठीक है। तो इसको रिलेट कैसे करें, तो मान के चलिए कि आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, आपको हर दिन शीट्स आता है, मैथ्स के शीट्स वगैरह बनाने के लिए आता है, आप इतना ज़्यादा बना चुके हैं, इतना ज़्यादा बना चुके हैं कि आपको जब भी आता है कोई शीट लेके तो आपको बोलता है कि ये शीट बनाया, तो आप घमंड में कहते हैं कौन सा शीट, कौन शीट, सब शीट बना के बैठे हुए हैं, सब शीट बना के बैठे हुए हैं, कौन सा शीट। तो अगर कोई ऐसा कहता है कौन शीट, तो आप समझ लीजिए उसको बहुत एक्सेसिव प्राइड है खुद पे कि हाँ भाई हम सब बना के बैठे हुए हैं, ठीक है। बस ऐसे ही आपको रिलेट करना है क्योंकि हम एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप इसे रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। अब चलते हैं अगले वर्ड की तरफ जो कि है वैनिटी। अब वैनिटी इसका सिनोनिम है, कंसीट का सिनोनिम वैनिटी है। वैनिटी मतलब ये होता है कि pride in one self and appearance, अपने अपीयरेंस पे भी प्राइड फील करना। तो आपने देखा होगा वैनिटी वैन का कंसेप्ट, ही जो सुपरस्टार लोग होते हैं वो कभी शूट पे आते हैं तो अपने वैन पे बैठते हैं, वैनिटी वैन। तो हमको लगता है वैनिटी वैन वहीं से आया होगा कि जिसको अपने सुंदरता या फिर अपने ऊपर बहुत ही प्राइड फील हो, बहुत ही उसको लगे कि हाँ हम बहुत ही अच्छे हैं, तो वैनिटी वैन का कंसेप्ट वहीं से आया। तो वैनिटी मतलब आपसे याद रखिएगा, वैनिटी वैन इसलिए क्या जाता है क्योंकि उनको अपने अपीयरेंस पे बहुत ही प्राइड है, ठीक है। I hope आपको याद हो गया कंसीट और वैनिटी। अब चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की ओर, सिनिकल। सिनिकल, ठीक है। सिनिकल मतलब होता है नॉट ट्रस्टिंग और respecting goodness of other people, मतलब ऐसा इंसान जो दूसरों की अच्छाई को रिस्पेक्ट कर ही नहीं सकता और ना ही उन पर ट्रस्ट कर सकता। उसको यही लगता है कि जो दूसरा इंसान है वो अपने मतलब के लिए ही कोई काम कर रहा है, ठीक है। तो जो ऐसा इंसान होगा वो क्या होगा, वो थोड़ा सनकल होगा। सनकल आप क्या कहेंगे कि वो थोड़ा सनकल इंसान है, उसको किसी पे विश्वास ही नहीं होता, उसको लगता है कि वही बस अच्छा कर रहा है, बाकी कोई अच्छा कर ही नहीं रहा, किसी के अच्छाई पे उसको विश्वास हो ही नहीं सकता। उस तरह के इंसान को हम लोग क्या कहेंगे, सनकल या फिर साइनिकल, ठीक है। I hope कि आपको इससे रिलेट हो गया। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले वर्ड की तरफ, सर्डोनिक। सर्डोनिक, सर्डोनिक मतलब होता है तिरस्कारपूर्ण, मतलब आपको अच्छे से बात नहीं करना, बिल्कुल आपको बेइज्जती करते हुए आपसे बात करे कोई तो उसको कहेंगे सार्डोनिक, तिरस्कारपूर्ण तरीके से बात करना, ठीक है। तो सार्डोनिक को कैसे याद करना है, तो याद कीजिए, आप, आप मान लीजिए कि आपके कोई सर हैं, ठीक है, जो बहुत ही स्ट्रिक्ट हैं, तो वो आपके आपके सर भी हैं, टीचर भी हैं और उस मोहल्ला के डॉन भी हैं, उस मोहल्ले के क्या भी हैं, डॉन भी हैं। तो आपको क्या लगता है वो आपसे कैसे बात करेंगे, आपसे इज्जत से बात करेंगे? बिल्कुल नहीं, तिरस्कारपूर्ण तरीके से आपसे बात करेंगे। तो आपके सर अगर डॉन भी हैं तो कैसा बात करेंगे, सरडोनिक तरीके से बात करेंगे। सरडोनिक तरीके से बात करेंगे यानी तिरस्कारपूर्ण तरीके से आपसे बात करेंगे, आपको बिल्कुल इज्जत नहीं देंगे, ठीक है। तो I hope कि आपको ये भी समझ में आ गया। अब हम लोग चलते हैं अपने दूसरे वर्ड की तरफ जो कि है सरमोन, ठीक है। अब सरडोनिक देखे थे, अब सरमोन है। तो सरमोन आपके जो सर है, आप अगर स्कूल का आप याद करें तो हर मंडे को जब संडे के बाद हम मंडे को जाते थे तो वहाँ का जो असेंबली होता था वो लंबा चलता था। क्यों? क्योंकि मंडे का जो लेक्चर होता है उसमें बहुत, मंडे का जो असेंबली होता है उसमें बहुत लंबा लेक्चर जनरली हमारे टीचर देते थे। तो सरमोन जो सर हैं वो मंडे को क्या देंगे, वो मंडे को एक बहुत बड़ा लेक्चर देंगे, ठीक है। तो सरमन मतलब कि अ टॉक ऑन रिलीजियस और मॉरल सब्जेक्ट, सरमन उसको भी कह सकते हैं। जैसे कि बुद्धिज्म में हम पढ़ते हैं कि उन सरमन, सरमोन का वर्ड का जिक्र हुआ है। तो मॉरल सब्जेक्ट या फिर रिलीजियस सब्जेक्ट पे कोई टॉक या फिर कोई लेक्चर, तो सरमन का भी यूज़ कर सकते हैं लेक्चर के लिए भी। तो सरमोन से याद कीजिएगा कि जो आपके सर हैं वो मंडे असेंबली में बहुत लेक्चर देते हैं, तो सरमोन यानी लेक्चर। I hope कि आप रिलेट कर पा रहे हैं, ठीक है। अब चलिए वापस एक बार रिवाइज कर लेते हैं जो अभी तक हमने वर्ड्स पढ़ा उनको एक बार रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला हमने पढ़ा था कंसीट। कंसीट मतलब जिसको अपने ऊपर काफ़ी प्राइड है। तो आप शीट्स बना रहे हैं, शीट्स बना बना के आपको इतना घमंड हो चुका है, जब भी कोई आपसे अगर पूछे तो आप हमेशा बोलते हैं कौन सा शीट, सब सीट बना के बैठे हुए हैं। तो कॉन्सीट मतलब excessive pride in one self. फिर हमने देखा वैनिटी, तो वैनिटी से वैनिटी वैन, जो सुपरस्टार होता है उनका वैनिटी वैन होता है, उनको अपने ऊपर अपने अपीयरेंस के ऊपर काफ़ी प्राइड फील होता है, तो वैनिटी से याद हो गया। फिर हमने देखा था सिनिकल, सिनिकल यानी हमने देखा था सनकल। सनकल इंसान क्या करता है, सनकल इंसान को दूसरे पे भरोसा ही नहीं होता, उसके गुडनेस पे भी भरोसा नहीं होता, उसको लगता है कि जो दूसरा इंसान है वो अपने मतलब के लिए काम कर रहा है, बस किसी दूसरे पे विश्वास ही नहीं होगा। तो उस तरह के इंसान को क्या कहेंगे, सिनिकल। फिर हमने देखा था सर डोनिक, तो आपके सर अगर उस मोहल्ले के डॉन भी हैं तो आपसे कैसे बात करेंगे, तिरस्कारपूर्ण बात करेंगे, ठीक है, आपसे प्यार से तो बिल्कुल बात नहीं करेंगे। फिर हमने देखा था सरमोन, तो मंडे को, मंडे को अगर आप आ रहे हैं तो आपके सर क्या करेंगे, असेंबली में एक लेक्चर देंगे, ठीक है, लंबा लेक्चर या फिर एक टॉक और रिलीजियस ऑन मॉरल सब्जेक्ट्स, ठीक है। तो I hope कि आपको इतना याद हो चुका। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। तो अगला वर्ड है कन्वर्जेंट। कन्वर्जेंट मतलब होता है एक ऐसा इंसान जो कि उसके पास बहुत नॉलेज है किसी चीज़ का या फिर उस चीज़ का वो फैमिलियर है, ठीक है। तो इसको रिलेट कैसे करें, तो देख रहे कन्वर्जेंट में हमको क्या पता चल रहा है कि एक कोई सेंट है, सेंट यानी महात्मा, जो बहुत चीज़ कवर कर चुका है। कवर यानी जैसे हम सिलेबस कवर करते हैं वैसे वो, वो भी बहुत चीज़ कवर कर चुका है। तो कन-, कन्वर्जेंट मतलब कवर्सेंट, यानी कोई एक सेंट जो बहुत चीज़ कवर कर चुका है, तो ऑब्वियसली उसको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज होगा किसी के बारे, चीज़ के बारे में या फिर उस चीज़ के बारे में फेमिलियर होगा। तो कन्वर्जेंट अगर कोई बोल रहा है तो आप बस याद कीजिएगा कोई सेंट कवर कर लिया काफ़ी अच्छा ज़्यादा चीज़, तो उसको फेमिलियर होगा या नॉलेजेबल इंसान होगा किसी चीज़ के प्रति, ठीक है। तो कन्वर्जेंट मतलब आपको किसी चीज़ के, के प्रति आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज है या फिर आप फेमिलियर हैं उससे, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया। अब हम लोग चलते हैं अगला वर्ड की तरफ जो कि है कर्सरी। तो ये तो काफ़ी ईजी याद करना। आप जानते हैं माउस का कर्सर, कर्सर तो माउस का कर्सर आप अगर कंप्यूटर चला रहे होंगे तो आपको पता है कि अगर माउस कहीं आप ले जाते हैं किसी आ, किसी भी चीज़ के ऊपर, जैसे कोई आइकन है, आप आइकन के ऊपर ले जाएँ तो वो बस ऊपर से उसका नाम बताता है कि आइकन क्या करेगा, ठीक है। डिटेल में तो आपको नहीं मालूम चलता, बस नाम बताता है। तो कर्सरी मतलब कि सतही, यानी बस ऊपर ऊपर से जो आपको नॉलेज मिल जाए, नॉट डिटेल्ड, कोई डिटेल नॉलेज नहीं मिलेगा, बस ऊपर ऊपर से। जैसे इसको अगर मैंने सेंटेंस में यूज़ करने दिखाया है कि जैसे आपको कोई बोला cursory look into the matter, मतलब कोई मैटर है और आपको कर्सरी लुक देना, कर्सरी लुक मतलब ऊपर ऊपर देना है, सतही लुक देना है, डिटेल में जाना है। तो आप अपने माउस के कर्सर को अगर लेके जाएंगे तो बस वो बता देगा कि ये नोटिफि ये जो आइकन है ये आइकन क्या करेगा, उस आइकन का पूरा फंक्शन के लिए आपको उस पर क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। तो कर्सर लेके जाएंगे तो डिटेल में आपको नहीं मालूम चलेगा, बस ऊपरी ऊपरी नॉलेज मालूम चलेगा। तो कर्सरी से मालूम चल गया सतही या फिर नॉट डिटेल्ड, ठीक है। आई होप आपको क्लियर हो गया। अब हम चलते हैं अगले वर्ड की तरफ जो कि है डीसल्ट्री, ठीक है। अब इसको कैसे रिलेट करें? डीसल्ट्री मतलब होता है कि लैकिंग अ प्लान, पर्पस और एंथुजियाज्म, मतलब कोई प्लान या फिर पर्पस का लैक होना, आपके पास कोई प्लान नहीं है। तो अब इसको कैसे रिलेट करें? तो आप हिंदी में आप एक वर्ड जानते हैं सलटना, जानते हैं सलटना, सलटना। तो जैसे मान लीजिए किसी से लफड़ा हुआ, आपको उसे सलटना है, तो क्या लगता है आप कैसे सलटेंगे? सलटने के लिए आपको ऑब्वियसली एक प्लान चाहिए होगा कि कैसे सलटेंगे, एक प्लान चाहिए होगा आपको, एक एंथुजियाज्म चाहिए होगा, पर्पस चाहिए होगा। लेकिन सलटने के लिए आपको चाहिए ना, और डी सलटने के लिए अगर कोई बोल दे कि सलटना ही नहीं है तो आप बैठे रहिए हाथ में हाथ धर के, कोई प्लान मत बनाइए, कोई पर्पस मत रखिए, एंथुजियाज्म खत्म कर दीजिए, तो आप समझ में डी सलटना। तो डी सल्टरी मतलब, डी सल्टरी मतलब कि आपके पास कोई भी प्लान नहीं है, ठीक है। डी सल्टरी मतलब लैकिंग अ प्लान और आपके पास पर्पस भी नहीं है, एंथुजियाज्म भी नहीं है, तो डी सल्टरी। सलटने के लिए आपके पास प्लान चाहिए, डी सल्टरी के लिए क्या चाहिए? कोई प्लान नहीं चाहिए, ठीक है। आई होप का आपको क्लियर हो गया। अब चलते हैं अगले वर्ड की तरफ जो कि है टायरनी। टायरनी मतलब होता है अत्याचार या फिर क्रूएल एंड ऑपरेसिव गवर्नमेंट। तो टायरनी को याद करने का काफ़ी ईजी तरीका ये है कि टायरनी से याद कीजिए टायर, टायर आप जानते हैं गाड़ी का टायर, और उसके नीचे कोई आपका नी लेके चला गया कि इसका नी ले जाओ और उसको कुचल दो, तो टायर के नीचे नी, तो टायर नी, तो टायर के नीचे कोई ली जा रहा है तो ऑब्वियसली आप उसके ऊपर क्या कर रहे हैं, अत्याचार कर रहे हैं। कोई ऐसा सरकार है जो काफ़ी क्रूएल है और ऑप्रेसिव है, ठीक है। तो जो शासक होते हैं तो उनका जो गवर्नमेंट होता है वो क्या होता है, टायरनी गवर्नमेंट, यानी अत्याचार वाला गवर्नमेंट। तो टायरनी से आपको रिलेट करना है टायरनी, ठीक है। आई होप आपको क्लियर हो गया। अब हम लोग चलते हैं अपने अगले वर्ड की तरफ जो कि है डेस्ट्यूट, जो कि है डेस्ट्यूट। अब डेस्ट्यूट मतलब होता है एक्सट्रीमली पुअर या फिर नॉट हैविंग या फिर डिवॉइड, या फिर आपके पास जो नहीं है, तो आप बोलेंगे कि destitute, destitute of money, destitute of power, ठीक है, मतलब आपके पास वो नहीं है। तो इसको कैसे याद करें? तो डेस्ट्यूट मतलब आप समझ लीजिए डेस्ट्यूट में एक वर्ड है डेस्टिनी, डेस्टिनी, डेस्टिनी मतलब कि किस्मत, आप अपने डेस्टिनी के भरोसे बैठे हुए हैं। तो जो डेस्टिनी के भरोसे बैठा रहेगा और मेहनत नहीं करेगा, क्या लगता है आपको वो बहुत अमीर होगा? नहीं, ऑब्वियसली एक्सट्रीमली पुअर होगा, उसके पास कुछ भी नहीं होगा और सब चीज़ में वो डिवॉइड ही होगा, मतलब उसके पास नहीं होगा। तो डेस्टिनी से याद कीजिएगा, डेस्टिनी, डेस्ट्यूट करेंगे डेस्टिनी, तो जो डेस्टिनी के भरोसे बैठा हुआ है वो है एक्सट्रीमली पुअर या फिर उसके पास कुछ भी नहीं है। आई होप आपको याद हो गया। अब चलिए एक बार फिर से जितना भी हम लोग अभी पढ़े हैं उनको एक बार रिवाइज कर लेते हैं ताकि हमें फिर से वो थोड़ा दिमाग में बैठ जाए, ठीक है। तो सरमन तक हमने कर लिया था, अब यहाँ से करते हैं कन्वर्जेंट। तो कन्वर्जेंट से हमने देखा था कि कोई सेंट जो कवर कर चुका है, सिलेबस कवर कर चुका है, तो कोई सेंट यानी साधु जो सिलेबस कवर कर चुका है, कन्वर्जेंट, वो फेमिलियर और नॉलेजेबल होगा किसी चीज़ के प्रति, ठीक है, उसको नॉलेज होगा उसके प्रति। फिर हमने देखा कर्सरी, कर्सरी तो कर्सर को अगर आप ले जाएं किसी आइकन के ऊपर तो आपको बस सतही नॉलेज मिलेगा, ऊपर ऊपर, डिटेल नॉलेज आपको नहीं मिलेगा। तो हमने देखा था कर्सरी, ओके। फिर हमने देखा डिसल्टरी, तो अगर आपको सलटना है किसी से, किसी किसी दुश्मन से सलटना है तो आपको चाहिए प्लान, पर्पस, एंथुजियाज्म। लेकिन आपको अगर डी सलटना है, बस सलटना ही नहीं है, तो आपको क्या चाहिए, lack of plan, purpose, enthusiasm. तो डी सल्टरी से हो गया लैक ऑफ प्लान, पर्पस और एंथुजियाज्म। फिर हमने देखा था टायरनी, तो टायर के नीचे नी, तो टायर के नीचे कोई नी ला रहा तो क्या कर रहा, अत्याचार कर रहा, क्रुएलिटी दिखा रहा, ऑपरेसिवनेस दिखा रहा, ठीक है। फिर हमने देखा था डेस्ट्यूट, तो डेस्ट्यूट में डेस्टिनी वर्ड छुपा हुआ है, तो जो डेस्टिनी के भरोसे बैठा हुआ है वो क्या है, एक्सट्रीमली पुअर है, वो आगे कुछ कर ही नहीं पा रहा, उसके पास कोई भी चीज़ नहीं है, वो हर चीज़ का उसके पास कमी है, ठीक है। I hope कि आपको क्लियर हो गया। अब हम लोग चलते हैं अगले वर्ड की तरफ जो कि है डिफिडेंट। डिफिडेंट, ठीक है। तो आपने सुना होगा कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंट का उल्टा ही डिफिडेंट। तो कोई ऐसा इंसान जो कि मॉडेस्ट है या फिर शाई है, क्योंकि उसके पास कॉन्फिडेंस नहीं है, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस, तो वो इंसान क्या होगा, डिफिडेंट। कॉन्फिडेंट का उल्टा होता है डिफिडेंट। ये ईजी है याद करना, आप दो बार तीन बार इसको देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा डिफिडेंट मतलब कि लैक ऑफ कॉन्फिडेंस, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया। अब हम लोग चलते हैं अगले वर्ड की तरफ जो कि है डिस्कोर्स। डिस्कोर्स मतलब होता है कि टॉक और write about a subject for a long time, मतलब कोई सब्जेक्ट आपको मिला और आप उस पर बहुत लंबे समय तक अगर आप बोल पा रहे हैं या फिर लिख पा रहे हैं, यानी आप दिखा रहे हैं कि उस सब्जेक्ट के उस सब्जेक्ट में आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज है, तो उस उसको कहते हैं डिस्कोर्स, ठीक है। अब इसको रिलेट कैसे करें, तो डिस यहाँ से देख रहे हैं डिस, इससे आपको दिख रहा होगा डिस्कशन, डिस्कशन, तो आप डिस्कशन कर रहे हैं, और ये कोर्स, कोर्स यानी कोर्स हम लोग बोलते हैं ना लॉन्ग कोर्स ऑफ टाइम, यानी long period of time, long course of time. I hope कि आप समझ में आ रहा होगा स्क्रीन पे <clears throat> मैं बोल रहा हूँ, आप सुन लीजिए कि डिस्कोर्स मतलब होता है डिस्कशन एंड कोर्स मतलब कि डिस्कशन एक लंबे समय के लिए, लॉन्ग कोर्स ऑफ टाइम। तो अगर कोई ये बोल रहा है कि आप डिस्कशन कर रहे हैं एक लंबे समय के लिए, तो ऑब्वियसली डिस्कोर्स मतलब वही हो गया कि टॉक और राइट, बोलना किसी सब्जेक्ट पे लॉन्ग टाइम के लिए, discussion over a long course of time. तो डिस्कोर्स का मतलब यही होता है discussion over a long course of time. I hope आपको ये याद हो जाएगा। आप दो तीन बार इसको रिवाइज कीजिएगा, आप फिर दस दिन के अंदर एक बार रिवाइज कीजिएगा, आपको याद हो जाएगा, I am very very sure, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं अगले वर्ड की तरफ जो कि है पेरिलस। पेरिलस मतलब होता है फुल ऑफ डेंजर या फिर रिस्क। तो इसको कैसे याद, याद करेंगे, तो इसको रिलेट करना काफ़ी आसान है। इसके लिए आपको याद करना है एक वर्ड जो कि है पर्ल। पर्ल मतलब क्या होता है, मोती। तो आप अगर मोती लेके घूम रहे हैं तो ऑब्वियसली आप फुल ऑफ डेंजर लेके अपने साथ लेके चल रहे हैं या फिर रिस्क लेके चल रहे हैं। क्यों? क्योंकि मोती आपसे कोई भी छीन लेगा। तो पेरिलस मतलब मोती लेके घूम रहे हैं तो आपको ज़्यादा डेंजर या फिर रिस्क महसूस होगा, ठीक है। तो पेरिलस मतलब फुल ऑफ डेंजर या फिर रिस्क। आई होप आपको क्लियर हो गया। अब हम लोग चलते हैं अपने अगले वर्ड की तरफ जो कि है प्रीकैरियस। प्रीकैरियस, ठीक है। तो प्रीकैरियस मतलब नॉट सिक्योरली हेल्ड और इन पोजीशन, मतलब जो अच्छे पोजीशन से नहीं है, मतलब अच्छे से पकड़ा नहीं गया है, और डेंजर है कि वो लाइकली या डेंजर, डेंजर है कि वो गिर जाएगा या फिर कोलैप्स कर जाएगा, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अ प्रीकैरियस लैडर, मतलब एक सीढ़ी है जिसको आपने अच्छे से नहीं पकड़ा तो वो खतरा है कि वो गिर जाएगा, ठीक है। तो प्रीकैरियस मतलब यही होता है कि अच्छे से नहीं पकड़ा हुआ या फिर वो ऐसे सिचुएशन में है कि हमें खतरा लग रहा है कि वो शायद गिर जाए, कोलैप्स हो जाए, ठीक है। तो इसको कैसे रिलेट करेंगे? तो आप जानते हैं केयर करना, तो आप किसी चीज़ को केयर करेंगे तो उसको पकड़ के रखेंगे, ठीक है। तो आप उसको बहुत ज़्यादा केयर करें तो उसको क्या बोलेंगे हम? प्रो केयरिंग। प्रो केयरिंग मतलब केयर करना एकदम प्रो है, ठीक है। और उसको अगर केयर ना करें तो प्रो का आप उल्टा लिखिए कि हाँ ये प्री केयरिंग है, प्री केयरिंग, प्रो का उल्टा प्री केयरिंग आप याद कर लीजिए। तो प्री केयरियस मतलब एक ऐसा इंसान जिसको बहुत कम केयर करता है, तो बहुत कम केयर करता है तो ऑब्वियसली वो सिक्योर नहीं है, वो अच्छे पोजीशन में हेल्ड नहीं किया गया है और खतरा है कि वो गिर जाएगा, कोलैप्स हो जाएगा, ठीक है। तो आप ऐसे इसको रिलेट कर सकते हैं। एक बार फिर से जितने भी वर्ड्स को हमने पढ़ा है एक बार उसको रिवाइज कर लेते हैं ताकि वो दिमाग में बैठ जाए, ठीक है। ओके, तो हमने देखा था यहाँ पे डेस्ट्यूट यानी जो डेस्टिनी के भरोसे बैठा रहेगा वो पुअर होगा, उसके पास हर चीज़ का कमी होगा। फिर हमने देखा था डेफिडेंट, डेफिडेंट मतलब लैक ऑफ कॉन्फिडेंस, उसका उल्टा। फिर हमने देखा डिस्कस यानी discussion over a long course of time, मतलब कि एक लंबे समय तक किसी चीज़ पर बोलना या फिर लिखना, यानी आप दिखाना चाह रहे हैं कि आपको उसके प्रति, उस सब्जेक्ट के प्रति काफ़ी नॉलेज है। फिर हमने देखा था पेरिलस यानी आप पर्ल लेके घूम रहे हैं तो ऑब्वियसली फुल ऑफ डेंजर है या फिर रिस्क है, पर्ल यानी मोती लेके घूम रहे हैं। फिर हमने देखा था प्रीकैरियस, केयर करना, अगर आप ज़्यादा केयर करें तो आप प्रो केयरिंग है और अगर कम करें तो प्री केयरिंग है। तो प्री केयरियस मतलब कि आपने केयर से अच्छे से पकड़ा नहीं है तो वो कोई भी चीज़ अच्छे से पकड़ा हुआ नहीं है, पोजीशन में नहीं है और खतरा है कि वो गिर जाएगा या फिर कोलैप्स हो जाएगा। हमने यूज़ किया था इसको एक सेंटेंस में, अ प्रीकैरियस लैडर, ठीक है। तो डे नंबर थ्री यहीं पे ख़त्म हुआ। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं हर दिन ऐसे नए वोकैब वाला सीरीज़ को कंटिन्यू करूँगा। और आप इसको शेयर भी कर सकते हैं। और आपको अगर किसी प्रकार से अगर लग रहा हो कि हाँ वीडियो में कोई प्रॉब्लम है तो आप प्लीज़ कमेंट डाउन करके बताएं, और अगर मेरे तरफ से पॉसिबल होगा तो मैं इसे इंप्रूव करने की कोशिश करूँगा। चलिए, थैंक यू फॉर वॉचिंग।